फ्रेडरिक नाम का एक आदमी था, उसकी पत्नी का नाम कैथरीन था। एक दिन फ्रेडरिक बोला, केट, मैं खेत में काम करने जा रहा हूँ। लौटने पर खूब भूख लगी होगी, इसलिए तुम कुछ अच्छा खाना बनाकर और बियर निकालकर तैयार रखना। उसने जवाब दिया, ठीक है, मैं सब तैयार रखूँगी। खाने का समय होने वाला था। कैथरीन ने एक बढ़िया सा गोश्त का टिक्का तलने के लिए रख दिया। थोड़ी ही देर में वह तैयार सा दिखने लगा तो कैथरीन ने उसे कांटे से पलटा और फिर अपने आप से कहा, ये तो तैयार सा ही है, तहखाने से बियर निकाल लाऊं। कड़ाही को अंगीठी पर ही छोड़कर एक बड़ा सा जग लेकर वह तहखाने में गई और पीपे से बियर निकालने लगी। जग भर रहा था, वह देख रही थी, तभी उसे ध्यान आया, कुत्ता बंधा हुआ नहीं है, कहीं वह टिक्का लेकर न भाग जाए। अच्छे वक्त पर ध्यान आ गया। वह तहखाने से निकलकर ऊपर भागी। देखा तो वाकई वह बदमाश कुत्ता टिक्का खा रहा था। कैथरीन उसके पीछे भागी, पर कुत्ता मुंह में गोश्त कसकर दबाए हुए तेजी से खेतों में भाग निकला। कैथरीन ने सोचा, अब तो वह टुकड़ा गया ही, सहना पड़ेगा। वह वापस मुड़ी और घर की तरफ चल दी, पर थकी होने की वजह से धीरे धीरे चल रही थी। इधर इतनी देर तक शराब बहती रही क्योंकि कैथरीन उस पीपे का ढक्कन लगाना भूल गई थी। जग भरने के बाद पूरी बियर जमीन पर फैलती रही, पीपा खाली हो गया। तहखाने की सीढ़ियों पर पहुंचने के बाद उसने देखा कि क्या हो चुका। वह सोचने लगी, क्या करूं जिससे फ्रेडरिक ये कीचड़ न देख पाए। कुछ देर बाद उसे याद आया कि पिछले मेले से खरीदा हुआ एक आटे का बोरा रखा हुआ है। अगर उसे जमीन पर छिड़क देगी तो वह बियर को सोख लेगा। उसे लगा कितनी खुशकिस्मती है कि हमने वह आटा अब तक रखा हुआ था, अब उसका अच्छा इस्तेमाल होगा। वह गई और बोरा उठा लाई पर रखते वक्त गलती से बियर के जग के ऊपर रख दिया तो जो बची हुई बियर थी वह भी जमीन पर फैल गई। वह बोली, एक चीज जाती है तो दूसरी उसके पीछे चली जाती है। फिर उसने पूरा आटा तहखाने के फर्श पर फैला दिया और अपनी होशियारी पर बहुत खुश हुई। सोचने लगी, सब कुछ कितना साफ सुथरा दिख रहा है। दोपहर को फ्रेडरिक घर आया। आते ही उसने पत्नी को आवाज लगाई और पूछा, क्यों भाई, क्या खाना बनाया है? उसने जवाब दिया, अरे फ्रेडरिक, मैंने तुम्हारे लिए गोश्त का टिक्का बनाया था, पर जब मैं तहखाने से बियर लेने गई तब कुत्ता उसे उठाकर भाग लिया। मैं उसके पीछे भागी, इस बीच बियर का पीपा खाली हो गया। फिर मैंने मेले से खरीदे हुए आटे का बोरा उठाकर उससे फर्श सुखाना चाहा, पर बोरे से टकराकर बियर का जग लुढ़क गया। पर हाँ, तहखाना बिल्कुल साफ हो गया है। वह बोला, केट, केट, तुमने ऐसा क्यों किया? टिक्का तलते तलते बियर लेने क्यों गई? पहले बियर बहने दी, फिर सारा आटा बर्बाद कर दिया। फ्रेडरिक, मुझे क्या पता था कि मैं गलत कर रही हूँ। तुम्हें ये बात पहले बतानी चाहिए थी। फ्रेडरिक ने कोई ऐतराज नहीं किया और वे चोरों को ढूंढने के लिए जंगल में चले गए।
पर उन्हें वे नहीं मिले। जब अंधेरा होने लगा तब रात बिताने के लिए वे एक पेड़ पर चढ़ गए। वे अभी चढ़े ही थे कि वे बदमाश आ गए जिन्हें ये ढूंढ रहे थे। वे लोग सचमुच बड़े दुष्ट थे और चीज के खोने से पहले उसे ढूंढ निकालते थे। वे थके हुए थे सो पेड़ के नीचे आकर बैठ गए। इसी पेड़ पर ऊपर पति पत्नी थे। बदमाशों ने आग जलाई। फ्रेडरिक दूसरी तरफ से उतरा और कुछ पत्थर बटोर कर वापस ऊपर आ गया। वे उन पत्थरों को चोरों के सिर पर फेंकते रहे, पर चोर बोले कि सुबह होने वाली है इसलिए हवा से सेब गिर रहे हैं। कंधे पर दरवाजा रख रखे कैथरीन ढकने लगी, पर उसे लगा कि वजन शायद मेवा का है। वह धीरे से बोली, फ्रेडरिक, मुझे मेवा फेंकनी पड़ेगी। पति ने कहा, नहीं, अभी नहीं, उन्हें हमारे बारे में पता चल जाएगा। मैं कुछ नहीं कर सकती, इन्हें फेंकना ही होगा। अगर फेंकना ही है तो जल्दी से फेंको। डालियों में से होती हुई मेवा नीचे गिरने लगी। चोर बोले, ओले गिर रहे हैं। थोड़ी देर बाद कैथरीन को लगा दरवाजा अब भी भारी है। उसने पति से फुसफुसा कर कहा, मुझे सिरका भी फेंकना पड़ेगा। वह बोला, नहीं, हम पकड़े जाएंगे। वह कहने लगी, क्या करूं, फेंकना ही पड़ेगा, और गिरा दिया। चोर कहने लगे, ओह, कितनी उस पर रही है। अब जाकर कैथरीन के दिमाग में आया कि यह तो दरवाजा ही भारी है। उसने पति से कहा, मुझे दरवाजा फेंकना पड़ेगा। वह खुशामद करता रहा, ऐसा मत करो, उन्हें हमारे बारे में पता चल जाएगा। पर उसने दरवाजा छोड़ दिया और वह जाकर चोरों पर जा गिरा। उनकी समझ में नहीं आया कि यह क्या हुआ। वे सारा सोना छोड़कर जितनी तेजी से भाग सकते थे भागे। जब फ्रेडरिक और कैथरीन पेड़ पर से नीचे उतरे तो उन्हें अपना सारा सोना मिल गया।